Hello children, welcome back you all. आज मैं कक्षा छः sanskritvani से पाठ नंबर ग्यारह adhikarankarak पढ़ाने जा रही हूँ। तो आइए देख लेते हैं एक बार adhikarankarak के बारे में भी। अभी तक जो मैंने कारक पढ़ाए थे वो पढ़ाए थे कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए, अपादान से अलग होने में, संबंध का के की, रा रे री या फिर ना ने नी। तो आज हम आ गए हैं adhikarankarak पे, जिसमें जिसका चिन्ह है में पर। इसमें कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है? saptami विभक्ति का। तो आइए चलते हैं adhikarankarak की ओर और, और सबसे पहले देखते हैं इसकी डेफिनेशन। क्रिया का आधार अधिकरण कहलाता है और अधिकरण में saptami विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। कुछ इसके एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे आसंदिकायाम कुर्सी पर, कूपे कुएँ में, खटवायाम खाट पर। तो चलते हैं लेसन की ओर। वृद्धा आसंदिकायाम उपविशति, बूढ़ा कुर्सी पर बैठता है। धनार्जने सर्वजनस्य इच्छा अस्ति, धन कमाने में सबकी इच्छा है। तिलेषु तैलम अस्ति, तिलों में तेल है। कूपे शीतलम जलम अस्ति, कुएँ में ठंडा पानी है। राधा खटवायाम स्वपीति, राधा खाट पर सोती है। इसमें एक विशेष बात क्या आ रही है कि दूर तथा अंतिक, अंतिक का मतलब भी होता है समीप, तो दूर और अंतिक या समीप शब्द में saptami विभक्ति का प्रयोग होता है। देख लेते हैं इसको एग्जाम्पल के साथ। विद्यालय से दूरे मम गृहम अस्ति। वैसे दूर और समीप अर्थ से पहले या इस अर्थ इस पद से पहले षष्ठी विभक्ति लगती है, लेकिन पर्टिकुलर दूर और समीप में saptami विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो विद्यालय से दूरे मम गृहम अस्ति, विद्यालय से दूर मेरा घर है। ग्रामस्य अन्तिके वनम अस्ति, गांव के पास जंगल है। अब आपने देखा होगा अंतिके का मतलब क्या बोला है? पास, और समीप का अर्थ भी क्या होता है? पास। तो यहाँ पे अंतिके आए या फिर समीपे आए, एक ही बात है। अब जो मैं पढ़ाने जा रही हूँ आगे, ऐसे प्रकरण में saptami विभक्ति के स्थान पर षष्ठी विभक्ति का भी प्रयोग कर सकते हैं या हो सकता है। जैसे जैसे कविषु के स्थान पर कवि नाम, यहाँ पे कवि नाम में छोटी की मात्रा दे दी है, लेकिन आप बड़ी की लगाना।
और कक्षायाम के स्थान पर कक्षाया का प्रयोग भी हो सकता है। जैसे कालिदास है कविषु श्रेष्ठः अस्ति, यानी कि यहाँ पे कविषु के स्थान पर कवि नाम भी आ सकता है। कवि नाम में कौन सी ई की मात्रा लगानी है? बड़ी ई की। कवियों में कालिदास श्रेष्ठ है। कृष्णः कक्षायाम कुशलतमः छात्र अस्ति। अब यहाँ पे कक्षायाम की जगह कक्षाया भी लगा सकते हैं, यानी कि षष्ठी विभक्ति का प्रयोग भी हो सकता है। कृष्ण कक्षा में चतुर छात्र है। चतुर मतलब कुशल मतलब चतुर, चतुर मतलब होशियार से है, ठीक है। निमित्त में अर्थात किसी भी प्रकार का कारण हो वहाँ पर भी सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे सिंहः मासे मृगम हंति, शेर मांस के लिए हिरण को मारता है। हालांकि इसमें मांसे में सप्तमी विभक्ति है, लेकिन हम हिंदी अनुवाद करते समय मांस के लिए करेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कारण आ गया। जब कोई कारण आ जाए तब वहाँ पे सप्तमी विभक्ति लगानी है, लेकिन हिंदी लिखते समय आप सप्तमी विभक्ति का चिन्ह ना लगाकर चतुर्थी विभक्ति के चिन्ह लगा सकते हैं। चर्मणि द्वीपिनम हंति दंत्यो हंति कुंजरम, चमड़े के लिए बाघ को मारते हैं। चमड़ा मतलब स्किन, चमड़ी, चमड़ी के लिए बाघ को मारते हैं और दो दांतों के लिए हाथी को मारते हैं। तो ये एक कारण बन गया कि हमें चमड़ी चाहिए उसकी, क्योंकि बाघ की चमड़ी से क्या बनता है, बैग वगैरह बनते हैं, है ना, तो और हाथी के दांतों से कड़े वगैरह, चाकू वगैरह बनते हैं, तो इसलिए इनको मारते हैं। आइए चलते हैं एक्सरसाइज की ओर। तो हम देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखितेषु समुचित विकल्पं चिन्हांकितं कुरुत। Adhikaran karak का कारक चिन्ह नहीं है, कौन सा नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं जो मैंने रेड से किए हैं, पाई और के। तो ये हमारा आंसर है कि इन दोनों में ये दोनों चिन्ह नहीं है। हमारे चिन्ह कौन से होंगे? में और पर, लेकिन क्वेश्चन में चिन्ह नहीं है तो आंसर में आएगा पाई और के। अध्यापकः आसंदिकायाम उपविशति, वाक्य में adhikaran karak का पद है, तो आंसर क्या हो गया? आसंदिकायाम। कूपे शीतलम जलम अस्ति, वाक्य में adhikaran karak का पद है कूपे।
कोष्टकात् समुचित पदं चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। सा डैश कमलानि पश्यति। तो आंसर क्या हो गया? तड़ागे। डैश रामायणम श्रेष्ठः अस्ति। आंसर क्या हो गया? पुस्तकेषु। डैश कालिदासः श्रेष्ठः अस्ति। आंसर हो गया कविषु। वानरः डैश निवसति। वानरः उद्याने निवसति। डैश पुष्पाणि सन्ति। वृक्षे पुष्पाणि सन्ति। निम्नलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि संस्कृते लिखत। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, कुत्र तैलम अस्ति? तिलेषु तैलम अस्ति। शीतलं जलं कुत्र अस्ति? शीतलं जलं कूपे अस्ति। राधा कस्यां स्वपीति? राधा खटवायां स्वपीति। तो आप देख रहे हैं जो किम का शब्द रूप चल रहा है, कुत्र कस्याम, तो यानी कि इनकी जगह मैं आंसर लिख रही हूँ, ठीक है। कालिदासः केषु श्रेष्ठः अस्ति? कालिदासः कविषु श्रेष्ठः अस्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत अनुवादम कुरुत। संस्कृत में अनुवाद करिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सवेरे मोहन उठता है। प्रातः मोहनः उत्तिष्ठति। पेड़ पर चिड़िया है। यहाँ पे हम प्रातः काले भी कर सकते हैं, ठीक है। पेड़ पर चिड़िया है। वृक्षे चटका अस्ति। स्कूल में बच्चे पढ़ रहे हैं। विद्यालये बालकाः पठन्ति। अब देखो आपने ये जो चिन्ह दिया हुआ ना पेड़ पर, हम हम इसको नहीं देख रहे पेड़ पर, हम देख रहे हैं चिड़िया है, तो एक चिड़िया है इसलिए हमने लिखा चटका अस्ति। अब हमने विद्यालय एक वचन है तो हमने सप्तमी विभक्ति नहीं देखी, हमने देखा बाल बालक पढ़ रहे हैं तो बालकः पठन्ति, बालकः को देख के हमने क्रिया का प्रयोग किया, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, राधा सभी बालिकाओं में सुंदर है। अब बहुत सारी बालिकाएं हैं लेकिन राधा एक है, तो क्रिया का प्रयोग राधा को देखकर किया जाएगा। राधा बालिकासु सुंदरी अस्ति। दूध में मक्खन होता है। दुग्धे नवनीतम भवति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदाहरण अनुसारम निम्नलिखितान् वाक्यान् बहुवचने परिवर्त्यत। पहले मैं आप सभी से बता दूं कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले कर लें, ताकि आने वाली अगली नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए और अपने कोई भी डाउट्स हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो फर्स्ट उदाहरण था हमारा ग्रामे ग्रामीण है वस्ती। तो बहुवचन में क्या हो जाएगा? ग्रामे का, क्योंकि ग्रामे सप्तमी विभक्ति है, एक वचन है तो हमें सप्तमी बहुवचन में जाना है। ग्रामेषु ग्रामीणः वसंती, वस्ती क्रिया है तो इसका बहुवचन हो जाएगा वसंती। नेक्स्ट पे चलते हैं। कै सर्वत्र प्रसन्न है भवती। तो बहुवचन में क्या हो जाए, क्या हो जाएगा? के सर्वत्र प्रसन्नः भवन्ति। बालकः प्रातः करदर्शनं करोति। बहुवचन में हो जाएगा बालकः प्रातः करदर्शनं कुर्वन्ति। नगरे नागरिकः भवति। नगरेषु नागरिकाः भवन्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखितानां पदानां लिंग वचनौ लिखत। तो आइए देखते हैं कौन से शब्द हैं। पहला शब्द है हमारा उत्सवे। उत्सवे में क्या है? नपुंसकलिंग एक वचन। नेक्स्ट है विदेशेषु नपुंसकलिंग बहुवचन। नेक्स्ट है धरायाम, स्त्रीलिंग शब्द है ये, स्त्रीलिंग है और एक वचन है। प्रभाते नपुंसकलिंग हो गया एक वचन। कमलेहो नपुंसकलिंग द्विवचन। Okay children, thank you, take care, bye bye.